Hey everyone, this is Jyoti here and welcome again to my channel. और ये जो पीडीएफ आप लोग देख रहे हैं, इसका मैं आधा आपको समझा चुकी हूँ और अभी जो आधा रहता है वो मैं आपको समझाने वाली हूँ। और ये स्पेशली ये जो पीडीएफ है ये स्पेशली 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 है स्पेशल एजुकेशन वालों के लिए, क्योंकि मेनली इसमें special education education से रिलेटेड कंटेंट है और मैं कोशिश है मेरी कि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ और आपका रिस्पॉन्स भी बहुत अच्छा आ रहा है, तो वो मुझे बहुत मोटिवेट करता है कि मैं आपके लिए आगे भी और काम करूँ। ठीक है, तो हमने जो किया था लास्ट वीडियो में, जो मैराथन वन नाम से एक वीडियो है, आप लोग देख लेना जिन्होंने नहीं देखी है, क्योंकि जब तक आप वो नहीं देखोगे तो आपको ये वीडियो समझ नहीं आएगी। ठीक है, तो हमने उसमें डिसकैलकुलिया तक पढ़ा था। आज हम बात करने वाले हैं एडीएचडी की। ठीक है, तो ध्यान अभाव अतिक्रियाशीलता जो विकृति होती है, इसको हम एडीएचडी की फुल फॉर्म भी अक्सर एग्जाम में पूछ ली जाती है। तो इसकी जो फुल फॉर्म है attention deficit hyper activity disorder इसको बोलते हैं, और मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पेपर में कई बार पूछी जाती है। तो इसे सामान्य भाषा में हम एडीएचडी कहते हैं। इसमें बच्चे आवेगों के नियंत्रण, इनमें बच्चा ना आवेग जो होते हैं उसके जो इम्पल्शंस होते हैं उन पे काबू नहीं कर पाता, उन पे नियंत्रण की समस्या होती है उनको, और उनका ना ध्यान केंद्रित नहीं हो पाता है। ठीक है, वो एक जगह पे कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं और इस वजह से वो क्लास में ना मतलब इनडिसिप्लिन क्रिएट करते हैं, और उससे जो अगर आप बच्चे को पढ़ा रहे हैं टीचिंग में दिक्कत आती है, टीचिंग में बाधा उत्पन्न होती है। और अगर क्वेश्चन आता है कि एडीएचडी कैसा रोग है, तो ये स्नायु तंत्र संबंधी विकृति है या रोग है, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है। ठीक है, तो जिसमें सामान्य स्तर का, असामान्य स्तर का ध्यान, आवेग तथा अतिक्रियाशीलता सम्मिलित होती है। इसके अंदर ये बच्चे संवेगात संवेगात्मक रूप से अस्थिर होते हैं, मतलब इनका जो इमोशनली बैलेंस होता है वो ठीक नहीं होता है, अस्थिर होते हैं, कभी पल में हंसना, रोना, गुस्सा करना, अब बिल्कुल एकदम अटेंशन पाने के लिए कुछ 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 चीज़ें करना, तो इस तरीके से ये बच्चे होते हैं। और प्राथमिक स्तर में अगर हम प्राइमरी लेवल की बात करें तो यह लड़कियों से ज़्यादा लड़कों में ज़्यादा पाया जाता है एडीएचडी। और यदि प्राथमिक स्तर के बच्चों पर हम इसका ठीक से मैनेज नहीं कर पाए, ठीक से इसको फाइंड आउट करके हमने डायग्नोज करके इसका उपचार नहीं किया हमने, तो फिर ये आगे तक ये प्रॉब्लम जा सकती है बच्चे के। इस विकार के लिए जैविक कारक जिम्मेदार नहीं होते हैं। ठीक है, जो हमारे जो जैविक कारक होते हैं वो इसके लिए जिम्मेदार नहीं होते हैं, तो बल्कि कुछ आहार संबंधी कारक, विशेष रूप से भोजन के रंग व जंक फूड तथा दूसरी ओर सामाजिक मनोवैज्ञानिक कारण जैसे घर का वातावरण, पारिवारिक विकृति जिम्मेदार माने जाते हैं। ठीक है, तो इसके लिए जो है हमारे जैविक कारक इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। भोजन से रिलेटेड अगर कुछ दिक्कत है या भोजन में जो रंग वगैरह, जो केमिकल वगैरह होता है, जंक फूड होते हैं, ये सब इसका कारण होते हैं। और इसके अलावा अगर घर का माहौल ऐसा है, घर में लड़ाई झगड़ा ज़्यादा है या कुछ भी प्रॉब्लम्स है घर में, तो उससे भी बच्चे बच्चे के लिए एडीएचडी करने में ज़िम्मेदार होती है। तो एडीएचडी के लक्षण क्या है, आप किस तरीके से पहचानेंगे अपनी क्लास में एडीएचडी वाले बच्चे को? तो वो कही गई बात को अगर आप कुछ बात कह रहे हैं तो वो बच्चा पूरी नहीं सुनेगा। दूसरा है, अगर आप उसको कोई इंस्ट्रक्शन देंगे तो वो उसका पालन नहीं करेगा। आ, इसका एक एग्जाम्पल देके समझाती हूँ। मेरी क्लास में भी एक लड़की है, मतलब बात पूरी नहीं सुनती है और कुछ बोलो तो मतलब उसका ठीक से मतलब हर उसमें एक लक्षण है तो वही है। अभी मुझे पता है तो मैं धीरे धीरे काम करती हूँ डेली उसके ऊपर। तो यही चीज़ है कि अगर हमें पता होंगे कारण तभी हम उनके ऊपर काम कर पाएंगे, अदरवाइज़ हम उनके ऊपर काम नहीं कर पाएंगे। और कार्य व खेल आदि में ध्यान की कमी होती है और सामान खो देते हैं अपनी जो स्टेशनरी होती है। इसके अलावा बाहरी उत्तेजना का शीघ्र प्रभाव होता है, जैसे मान लो कोई चीज़ एकदम सडनली ऐसे आई तो वो शीघ्र मतलब प्रभाव पड़ता है उनके ऊपर, ठीक है, बाहरी उत्तेजना का। बाहरी उत्तेजना एक होती है, इंटरनली होती है, एक बाहरी उत्तेजना कोई बाहर से कोई कुछ बोले कि चलो हम खेलने चल रहे हैं तो इस वो शीघ्र प्रभाव पड़ेगा कि हाँ चलो चलो हम खेलने चल रहे हैं, तो बाहर से अगर कोई उसे उत्तेजित करता है तो भूलने की समस्या इनके अंदर होती है। और इन्हें ना सदैव मतलब बेचैनी सी बनी रहती है और ये हाथ पैर की उंगलियां चलाते रहते हैं और कक्षा में अलग अलग सीटों को चेंज करते हैं। ऐसे बच्चे आपने बहुत से देखे होंगे, लेकिन आ, हम ऐसा भी नहीं मान सकते कि ये बच्चा A D A D H D से ग्रसित है। हमें बहुत बारीकी से उसको फाइंड आउट करना है कि नॉर्मली बच्चे सीटें बदलते हैं दोस्तों के पास बैठने के लिए, तो ऐसा नहीं है कि वो बच्चा ए डी एच डी हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत हमें पूरा ये इनमें से कुछ चार पांच लक्षण अगर किसी के अंदर है तो हम ये मान सकते हैं कि हाँ बच्चा ए डी एच डी से ग्रसित है। स्वचालित व्यवहार करना, अपने आप से कुछ व्यवहार करते हैं ये लोग और बहुत जल्दी जल्दी बात करते हैं और पहले सवाल शुरू होने से पहले ही उत्तर दे देते हैं, मतलब सॉरी शुरू जवाब क्वेश्चन जो है वो पूरा होने से पहले ही आंसर कर देते हैं और अपनी बारी का तो इंतज़ार कर ही नहीं पाते हैं, पहले मैं पहले मैं इस तरीके से, मतलब लाइन में भी पहले आगे लगेंगे, बीच में से ऐसे मार धाड़ करते हुए और दूसरों की बात को सुनते ही सुनते ही नहीं है और बीच में ही काट देते हैं। तो ये ए डी एच डी के लक्षण हैं। अब इसमें आप उपचार कैसे कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो यह सूत्र प्रयोग किया जाना चाहिए। एक यहाँ पे सूत्र है जो कि विराम लें, ठीक है, थोड़ा ठहरें, चिंतन करें और कार्य करें। तो इसमें ये एक सूत्र कार्य करता है, स्टॉप थिंक एंड एक्शन, ठीक है। स्टॉप मतलब आप पहले रुक जाइए दो मिनट, एकदम ही विचार मत कर लीजिए कि हाँ भाई ये ये बच्चा ए डी एच डी से, पहले रुकिए, चिंतन कीजिए कि हाँ इसके अंदर कौन कौन से लक्षण हैं। एक आधे लक्षण से आप नहीं फाइंड आउट कर सकते कि बच्चा ए डी एच डी से ग्रसित है। और जब आपको लगे कि आप चिंतन कर लें, आपको बिल्कुल कंफर्म हो जाए, then उसके बाद आप कोई एक्शन ले सकते हैं। दूसरा है एकाग्रता सम, एकाग्रता समय के साथ साथ मेल बैठाने के लिए एक कार्य को पूरा करने के लिए आवंटित समय को घटाना और चरणबद्ध तरीके से ठीक है तो इसमें यही है, अगर बच्चे को आप कोई काम दे रहे हैं तो उसको घटाते जाओ टाइम को। जैसे मान लो बच्चा है, धीरे काम करता है क्लास में वो तो हमने बोला कि एक घंटे में काम, फिर हमने उसे चार पचास मिनट किया, फिर चालीस मिनट तो हमने जो उसे काम दिया उसको धीरे धीरे हमें कम करना है ताकि बच्चा एकाग्रता मतलब ला पाए, ठीक है। वो जो एकाग्रता मतलब और बच्चों के साथ वो तालमेल उस चीज़ का बिठा पाए। तीसरा है शिक्षक के निकट ही इसके बैठने की व्यवस्था की जाए जो कि नॉर्मली मैं भी मेरी क्लास में कुछ बच्चे हैं जो जिनको मतलब स्पेशल अटेंशन की ज़रूरत है, मैं उनको बिल्कुल मेरे डेस्क के तीनों तरफ मैंने डेस्क लगाए हुए हैं तो वहाँ मैं उनको बैठाती हूँ। और उसमें भी एक इंटेलिजेंट बच्चा है जो उसको समय समय पर गाइड करता है। इस तरीके से मैंने जो सिटिंग अरेंजमेंट है अपनी क्लास में किया हुआ है। और आप लोग भी जो इन जिनमें जो टीचर्स हैं अभी जो वीडियो देख रहे हैं वो लोग भी इसे फॉलो कर सकते हैं या जो बनेंगे। It just a kind of suggestion from my side. Okay, जो फोर्थ है वो है खिड़की व द्वार से दूर बैठाया, क्योंकि अगर देखो खिड़की और दरवाजे के पास बैठाओगे तो इनका ध्यान बाहर ही रहेगा, तो इन्हें कोशिश कीजिए कि अपने आसपास ही बैठाएं और काम करने के लिए इन्हें अधिक से अधिक समय दें, क्योंकि हड़बड़ी में तो ये खैर कुछ कर ही नहीं पाएंगे, बहुत जल्दी मतलब पता नहीं क्या कर देते हैं, ठीक है। तो स्टार्टिंग में हमें करना है काम करने के लिए थोड़ा सा टाइम देना, धीरे धीरे हमें उस टाइम को कम करना है और उनसे सीधे सपाट प्रश्न पूछो, ऐसा नहीं है पूरा हम घुमा फिरा के इनसे क्वेश्चन पूछे, सीधे क्वेश्चन पूछो, ठीक है। आगे है पुनर्बलन देना। पुनर्बलन मतलब होता है रीइंफोर्समेंट करना। जैसे बच्चे ने अच्छा काम कर दिया, अरे वेरी गुड, वाह बेटा बहुत अच्छा, आप तो पहले से अच्छा कर रहे हो, इस तरीके से हमें बच्चे को बोलना है। इसके बाद है रिटालिन नामक दवा एकाग्रता में वृद्धि करती है लेकिन विकार को ठीक नहीं कर पाती। एक दवा भी होती है रिटालिन नामक, तो ये कंसंट्रेशन पावर को बढ़ाती है लेकिन ये पूरी तरीके से एडीएचडी को कम नहीं कर सकती है, ठीक है। अनुपयुक्त व्यवहार पर ध्यान देना, तो बच्चा अगर कुछ अलग से बिहेवियर कर रहा है तो हमें उस पर ध्यान करके उसे तुरंत करेक्ट करवाना है। हमारा जो ये नेक्स्ट पॉइंट है वो है सकारात्मक व्यवहार के लिए प्रोत्साहित करना, कि बच्चे को हमें पॉजिटिव बिहेवियर के लिए मोटिवेट करना है, प्रोत्साहित करना है, ठीक है। होप आपको ये जो लर्निंग डिसेबिलिटी है, लर्निंग डिसेबिलिटीज़ है वो यहाँ तक समझ आ गई होगी। अब हम बात करते हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो हमारा आगे है, ये है विकलांगों के लिए पारित किए गए विभिन्न अधिनियम। कुछ एक्ट्स हैं विकलांगों के लिए, तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, तो प्लीज़ आप लोग ध्यान से पढ़ना इसको। तो पहला है हमारा मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम, मेंटल हेल्थ एक्ट 1987। क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि जो मेंटल हेल्थ एक्ट है वो कब बना था या 1987 में कौन सा एक्ट बना था, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो इस नियम के अंतर्गत विकलांग बच्चों की दो प्रकार की सुविधाएं दी जाती है। तो क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि कितने पार्ट में डिवाइडेड है और कितनी तरह के बच्चों को सुविधाएं दी जाती है। तो इसका जो आप आंसर टिक करोगे वो करोगे दो, तो इसमें दो है। तो हर प्रकार के विकलांग बच्चों का इलाज होना चाहिए इस एक्ट के अंदर। और दूसरा है मानसिक विकलांग बच्चों का पुनर्वास होना चाहिए, ठीक है। तो मानसिक बच्चों का इसमें क्या है कि पुनर्वास भी यहाँ पर होना चाहिए।
उसके बाद है हमारा सेकंड भारतीय पुनर्वास परिषद अधिनियम, ठीक है। तो ये आया था 1992 में। तो इसमें क्या हुआ था कि आरसीआई की स्थापना की गई। तो इसके अंदर आरसीआई की स्थापना की गई थी जो पेशेवर व्यक्ति विकलांगों के पुनर्वास के लिए कार्य करेंगे, उन्हें प्रशिक्षण की सुविधाएँ दी जाएंगी, ठीक है। तो पेशेवर व्यक्ति जो पेशेवर व्यक्ति विकलांगों के पुनर्वास के लिए कार्य करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो पेशेवर व्यक्ति जो हैं, जो विकलांग है, जो पेशेवर व्यक्ति हैं, उनके पुनर्वास के लिए कार्य करेंगे और उनको वो ट्रेनिंग भी देंगे। इसके अलावा सन 2000 में इस एक्ट में कुछ चेंजेस किए गए थे, कुछ संशोधन किए गए थे। तो वो संशोधन क्या थे कि सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत यह एक संवैधानिक निकाय है, ठीक है। अब उसके बाद है भारतीय परिषद संशोधित अधिनियम 2000, आरसीआई अमेंडमेंट 2000। तो इस अधिनियम में प्रावधान किया गया कि भारतीय पुनर्वास परिषद उन पेशेवर व्यक्तियों के लिए अनुसंधान की सुविधाएं प्रदान कराएगी जो विकलांगों के क्षेत्र में कोई भी अनुसंधान कार्य करना चाहते हैं। तो इसके अंदर यही है कि कोई अगर व्यक्ति है तो वो विकलांगों के कुछ एरिया में अगर वो कोई रिसर्च करना चाहता है तो उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाना, ठीक है, इस एक्ट का जो था मेन मोटो था। उसके बाद हमारा थर्ड है विकलांग अधिनियम, विकलांग व्यक्ति अधिनियम पीडब्ल्यूडी एक्ट 1995, ठीक है। तो इसमें ये जो है अधिनियम ये है तो 1995, लेकिन ये लागू हुआ था 1996 में। तो इस अधिनियम में सात प्रकार की जो है निर्योग्यताएं शामिल की गई थी। तो ये पूछा भी जाता है। तो इसमें पहला था अंधापन, और दूसरा है अल्प दृष्टि, तीसरा है श्रवण बाधित, चौथा है गामक बाधा, फिर पांचवा है निवारण योग्य कुष्ठ रोग, इसे हेंसन की बीमारी भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि जो लेप्रोसी है, जो जो कुष्ठ रोग है, उसको और क्या कहते हैं, उसको हेंसन का रोग भी कहा जाता है। तो इससे त्वचा पर धब्बे हो जाते हैं और त्वचा पर संवेदना का अभाव होता है। मतलब जहाँ पर भी ये त्वचा पर धब्बे होते हैं, उस धब्बे पे आप कुछ भी करो तो कुछ फील नहीं होता, लाइक जैसे कहीं किसी ईचिंग वगैरह कुछ नहीं होती है, सुन्न होता है। वो जो स्किन होती है ना जहाँ पे धब्बे होते हैं वो बिल्कुल सुन्न हो जाती है वो स्किन। उसके बाद है मानसिक मंदता, यह एक बौद्धिक असमर्थता का कारण है, मेंटली जो रिटार्ड रिटार्डेशन होता है। सेवन्थ है हमारा मानसिक बीमारी, जो मेंटल इलनेस होती है, मानसिक रूप से बीमार लोगों के आचरण पर अचेत उद्देश्य का असर अधिक पड़ता है, ठीक है। उसके बाद है उपरोक्त सात प्रकार की निर्योग्यता के लिए केंद्र सरकार, राज्य सरकारें व स्थानीय सरकारें समान अवसर देती है, जैसे कि शिक्षा, व्यवसायिक प्रशिक्षण, रोजगार, आरक्षण, वित्तीय सहायता एवं आवास। तो ये सब हमारी जो गवर्नमेंट है सेंट्रल और जो डिस्ट्रिक्ट लेवल है या हमारी जो सेंट्रल है और स्टेट लेवल की जो हमारी जो गवर्नमेंट है वो इन इन्हीं इनके अंदर जो भी निर्योग्यताएँ आती है उन सबको एजुकेशन में, फाइनेंशियली में, सब में हेल्प करती है।
उसके बाद हमारा है चौथा, राष्ट्रीय न्यास अधिनियम 1999। तो यह न्यास एक संवैधानिक निकाय है। देखो इसमें मेनली अभी क्या है कि आपका एंट्रेंस टेस्ट है, ठीक है। तो अभी मेरी कोशिश है क्योंकि मोस्टली बच्चे, मुझे नहीं लगता कि थोड़ी बहुत कुछ ही लोगों को नॉलेज होगी इन सब चीज़ों की, क्योंकि मोस्टली ग्रेजुएट हैं और ये सब चीज़ें शायद नहीं पढ़ी हो किसी ने कभी, है ना। तो इसलिए मैं थोड़ा सा इसको डेप्थ में पढ़ा रही हूँ ताकि आपको एटलीस्ट थोड़े सा कॉन्सेप्ट भी क्लियर होने चाहिए आंसर को फाइंड आउट करने के लिए। तो इतना भी इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि इतना सारा कैसे याद करेंगे। तो आप देखो मेनली मेनली आपको करना क्या है कि आप सन याद कर लो, क्योंकि ये पूछे जाते हैं, सन याद कर लो और एक्ट कौन सा है वो याद कर लो, ठीक है। और उसके अंदर तो थोड़ा इतना डेप्थ में कम ही आएगा, तो इतना मतलब टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे यहाँ पर पूछा गया है कि सात निर्योग्यताएँ शामिल की गई है, तो वो सात निर्योग्यताएँ आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। मान लो आपको चार निर्योग्यताएं दे दी और उनमें से पूछ लिया कि इनमें से कोई एक ऐसी है, एक बताओ जो पी डब्ल्यू एक्ट उन्नीस सौ पचानवे में शामिल नहीं है, तो आपको जब सातों पता होंगी तब आप उस आंसर को फाइंड आउट कर पाओगे। तो इसलिए मैं इसलिए इसको थोड़ा सा डेप्थ में पढ़ा रही हूँ और इसको रिवीजन प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर कर लेना, या तो मेरी वीडियो से इसको रिवाइज़ कर लेना, या आप पीडीएफ मैंने टेलीग्राम पे डाला हुआ है वहाँ से आप लोग इसे पढ़ के खुद से भी रिवीजन कर सकते हो। और प्लीज़ कोई वर्ड इसमें कुछ समझ ना आया हो तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, क्योंकि इसमें हिंदी है तो मुझे लगता है हिंदी सबको अच्छे से आती होगी, बट फिर भी किसी शब्द को आपको समझने में दिक्कत हुई हो और मैं बताना भूल गई हूँ बीच में, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं मैं बता दूँगी, ठीक है। उसके बाद हमारा जो फोर्थ है वो हमारा है, ये यहाँ तक हो गया। तो इसका प्रमुख उद्देश्य विकलांगता के शिकार व्यक्तियों को आत्मनिर्भर बनाना है। तो ये जो एक्ट था ये था कि जो विकलांगता से ग्रसित हैं उन व्यक्तियों को इंडिपेंडेंट बनाना, और इसमें दो प्रकार की विकलांगताएं शामिल की गई थी। देखो मैं अभी बता रही हूँ ना, जैसे क्वेश्चन पूछ लिया कि नेशनल ट्रस्ट एक्ट 1999 में आ, कौन सी आ, कौ, कितने प्रकार की विकलांगताएं है, एक दो चार पाँच ऐसे ऑप्शन आएगा, तो आपको पता है कि दो है, तो इसमें आप आंसर करेंगे दो। तो इसमें कौन कौन सी है, तो पहली है हमारी आत्मविभोर या स्वलीनता, जिसे हम ऑटिज्म बोलते हैं, और हमारी दूसरी है मस्तिष्क पक्षाघात, ठीक है। जो ऑटिज्म है, मिस्टर खान एक मूवी है शाहरुख खान की, उसमें वो जैसे बिहेवियर करता, बिहेव होता है उसका, बिहेव करता है वो, बिल्कुल वो ऑटिज़म की सिचुएशन होती है। तो एक आधी छोटी सी क्लिप देख लेना उस मूवी की तो आपको क्लियर हो जाएगा कि ऑटिज़म होता क्या है। ठीक है तो यह एक स्नायु तंत्र विकार है, ये इम्पोर्टेंट है। तो ये कैसा विकार है? तो ये न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, स्नायु तंत्र विकार है। इस विकलांगता में बच्चा भाषा को ना तो समझ पाता है और ना ही बोल पाता है और एक ही शब्द को बच्चा क्या करता है बार बार बोलता है तथा अपने संबंधियों को भी जानता पहचानता वो नहीं है। जुड़वा बच्चों में साठ परसेंट स्वालीनता होने की संभावना बनी रहती है। जो जुड़वा बच्चे, सॉरी, जो जुड़वा बच्चे होते हैं उनके अंदर सिक्सटी परसेंट चांस है कि वो ऑटिज़म से ग्रसित होंगे। स्वालीनता अनुवांशिक कारणों से होती है। देखो ये हमारे अनुवांशिक कारणों से होती है, ठीक है, जीन्स की वजह से होती है। तो बच्चों में निम्नलिखित दुष्प्रभाव पड़ते हैं। अगर ऑटिज़म होता है तो बच्चे पे क्या इफेक्ट होता है? सामाजिक निर्योग्यता, सोशल इम्पेयरमेंट होती है। बच्चा समाज के साथ कनेक्ट नहीं कर पाता है, नज़रें नीची रख के बात करता है, आई कांटेक्ट नहीं कर पाता है। और संप्रेषण निर्योग, कम्युनिकेशन इम्पेयरमेंट होती है। बच्चा आई कांटेक्ट नहीं करेगा तो बात कैसे करेगा, बच्चा बात नहीं कर पाता ठीक से। लचीलेपन की निर्योग्यता के कारण बार बार शब्दों को दोहराते रहना, और बच्चा एक ही शब्द बार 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 बोलता है। और दो अप्रैल को विश्व स्वालीनता दिवस मनाया जाता है, ये इम्पोर्टेंट है, इसको याद कर लेना। उसके बाद हमारा है मस्तिष्क पक्षाघात। तो इसमें लकवा, अधरंग और विद्यालयों में विकलांगों के लिए चलाई जा रही योजनाएं हैं। पहली है छात्र विकलांगों के लिए एकीकृत शिक्षा योजना। तो इसमें है यह योजना एम एच आर डी द्वारा चलाई जाती है, ठीक है। तो एम एच आर डी की फुल फॉर्म कमेंट सेक्शन में बताना। और आप लोग आंसर्स के, मैं क्वेश्चंस पूछती हूँ, आप लोग आंसर ही रिप्लाई नहीं करते हो, तो करना चाहिए। मैंने बोला था ना कि इंटरेक्शन बना रहता है। एक आधे क्वेश्चन के ही आंसर लिख दिया करो कमेंट में, जो क्वेश्चंस पूछती हूँ बीच में। तो एम एच आर डी की फुल फॉर्म बताना मुझे, ठीक है। तो यह योजना 1974 में शुरू की, शुरू हुई थी तथा 1992 में संशोधित हुई थी। संशोधित मतलब होते हैं कुछ चेंजेस होना उसके अंदर। इस योजना के अंतर्गत विद्यालय के विकलांग बच्चों को कुछ सुविधाएं दी जा रही थी, जैसे कि धन हो गया, कुर्सी या कोई अन्य सहायता। यह योजना उन्नीस सौ सत्तानवे तक चली, क्योंकि पहले इसे डी पी ई पी में, बाद में सर्व शिक्षा अभियान में मिला दिया गया। उसके बाद अब माध्यमिक स्तर पर विकलांगों की समावेशी शिक्षा, तो इसमें यही है कि यह योजना एक विस्तृत सुविधाओं वाली योजना है जो वर्तमान में सन 2009 से चल रही है। इसे भी मानव संसाधन विकास मंत्रालय चलाता है। ये एम एच आर डी की फुल फॉर्म तो यहीं पता चल गई आपको। चलो कोई और क्वेश्चन पूछूंगी। इसमें सभी नौ प्रकार की विकलांगताओं की में मदद की जाती है। यह योजना देश के हर विद्यालय में पहली से बारहवीं के लिए सर्व शिक्षा अभियान में इस समय चल रही है। 2020 तक के सभी स्कूल विकलांग फ्रेंडली बनाए जाएंगे। उसके बाद I am sorry. उसके बाद हम बात करते हैं विकलांग बच्चों की राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2006 national education policy for person with disability 2006। यह नीति 10 फरवरी 2006 को लागू की गई थी। इम्पॉर्टेंट डे और इम्पॉर्टेंट सन है, तो आप अच्छे से इसको याद कर लेना। इसको सामाजिक न्याय एवं सशक्तिकरण मंत्रालय बनाता है और स्कूलों में लागू करता है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय जो कि एम एच आर डी है, एक सहायक एजेंसी की भूमिका अदा करती है, अर्थात नीति बनवाने तथा नीति लागू करने में मदद करती है। इस नीति के अंतर्गत उच्च शिक्षा जो हायर एजुकेशन में अपंग बच्चों को शिक्षा में तीन परसेंट का आरक्षण दिया जाता है तथा तीन वर्ष से छः वर्ष के बीच में विकलांग बच्चों की देखभाल व ई सी सी ई का प्रबंध किए जाने का प्रावधान किया गया है। ठीक है, तो ई सी सी ई की फुल फॉर्म क्या है मैं ही बता देती हूँ, अर्ली चाइल्ड केयर एजुकेशन। ठीक है, अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन, ताकि छः वर्ष की आयु के बाद ये विकलांग बच्चे प्रथम कक्षा के लिए तैयार किए जा सकें। ठीक है, उसके बाद है यह योजना छः से अठारह वर्ष के विकलांगों के लिए है। तीन दिसंबर को विक-, विश्व विकलांग दिवस मनाया जाता है, तो ये सबको पता ही होगा और ये आपको याद भी करना चाहिए। उसके बाद है पाठ्य <clears throat> पाठ्यक्रम का संतुलन। पाठ्यक्रम का संतुलन जो कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट ऑफ करिकुलम है, तो देखो पाठ्यक्रम होता क्या है, अ, पहले आप ये समझ लीजिए। देखो पाठ्यक्रम मतलब करिकुलम, करिकुलम क्या होता है कि हमें हमारे पास एक पूरा आ, वो होता है, ब्यौरा होता है, एक निर्देश होते हैं, हमारे पास एक गाइडेंस होते हैं कि हमें पूरे साल भर में क्या-क्या करवाना है, क्या नहीं करवाना है, क्या छोड़ना है, क्या नहीं छोड़ना है। ठीक है, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं करवाने के लिए, लेकिन हम पूरी चीज़ें सारी चीज़ें साल भर में थोड़ी करवा सकते हैं। तो हमारे पास एक लिमिटेड रिटर्न में कुछ चीज़ होती है जो कि हमें ये गाइड करती है कि हमें क्या-क्या करवाना है, कौन से मंथ में करवाना है, तो उसको हम करिकुलम कहते हैं। ठीक है, तो होप आपको करिकुलम का मतलब समझ आया होगा। तो अध्यापक के पास पाठ्यक्रम तो एक होता है, परंतु छात्र अलग-अलग योग्यता के होते हैं। देखो जैसे आप एक टीचर हैं और होंगे भी और बनने भी वाले होंगे, तो आप एक टीचर हैं और आपके पास करिकुलम एक ही होता है। ठीक है, आपको करिकुलम दे दिया कि ये है, ये आपको पूरे साल भर में पढ़ाना है, लेकिन क्या आपके पास एक ही बच्चा है? ऐसा नहीं है ना। आपकी क्लास में चालीस, पचास, तीस, साठ जितने भी बच्चे होंगे, और हर बच्चा, हर बच्चा एक दूसरे से अलग होता है। कोई भी बच्चा ऐसा नहीं है जो सामने वाले के जैसा हो। चालीस बच्चे हैं तो चालीस बच्चे अलग-अलग होंगे। तो हर बच्चे को उसकी योग्यता के अनुसार पाठ्यक्रम सिखाया पढ़ाया जाना चाहिए। अब हमें गवर्नमेंट ये भी कहती है कि आप करिकुलम तो हमें एक ही मिलता है, लेकिन हमें हर बच्चे को ध्यान में रख के पढ़ाना है, तो इसमें हमारी हेल्प करती है हमारी टीचिंग स्ट्रेटजीज़ होती हैं, जो हम जो टीच पढ़ाने का तरीका अपनाते हैं वो ऐसा होना चाहिए ताकि एक जो जिसका दिमाग पढ़ने में बहुत अच्छा है, जो प्रतिभाशाली है, वो भी उस चीज़ को समझ सके और जो बच्चा बिल्कुल डाउन लेवल पे है, वो भी उस चीज़ को समझ सके। ठीक है तो हमें ऐसी स्ट्रेटजीज़ को यूज़ करना होता है क्लास के अंदर। उसके बाद है समावेशी शिक्षा में प्रयोग होने वाली अवधारणाएँ। तो सबसे पहले आपको बता दूँ कि what is inclusive education. समावेशी शिक्षा होती क्या है? देखो समावेशी, समावेशन मतलब इंक्लूजन करना। तो समावेशी में बेसिकली क्या होता है कि नॉर्मल स्कूल होता है। <coughs> खांसी, सॉरी फॉर this. देखो नॉर्मल स्कूल होता है, उसके अंदर नॉर्मल बच्चे जाते हैं और एक होता है स्कूल जहाँ पे स्पेशल नीड्स वाले बच्चे जाते हैं। तो अभी गवर्नमेंट ने क्या रूल किया है कि जो स्पेशल नीड्स वाले बच्चे होते हैं वो अलग स्कूल में जाते हैं, तो उनको अलग फीलिंग आती है कि हम अलग हैं और कहीं ना कहीं ना उनको ऐसे हीन भावना आती है। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने एक रूल लाया है कि इंक्लूसिव एजुकेशन का, कि नॉर्मल स्कूल में भी बच्चा एक जो बिल्कुल जो स्पेशल नीड्स वाला बच्चा है वो भी पढ़ेगा और उसको भी हक है नॉर्मल स्कूल में पढ़ने का। इसी को इंक्लूसिव एजुकेशन का कॉन्सेप्ट दिया गया है। हर तरीके का बच्चा साथ पढ़ेगा, ठीक है। एक छोटा सा मतलब मैं एक एग्जांपल देना चाहूँगी यहाँ पे। जब मेरा जो टीचिंग एक्सपीरियंस प्रोग्राम था मेरा, जब मैं फ़र्स्ट ईयर में थी डाइट के, तो मुझे इंक्लूसिव एजुकेशन का हमारा जो सिलेबस में था वो था सेकंड ईयर में। फ़र्स्ट ईयर में कभी मैम ने पढ़ाया ही होगा तो उतना ध्यान वान नहीं था पढ़ाई में उस टाइम पे, कभी सुना नहीं सुना, क्या पता पढ़ाया भी हो, तो मुझे ध्यान नहीं था। और जब मैं क्लास में गई तो मेरी क्लास में एक बच्ची थी जो सुन नहीं सकती थी। तो मतलब दो तीन दिन हो गए, मतलब मुझे फिर पता चला कि ये बच्चा सुन नहीं सकता, फिफ्थ क्लास का बच्चा था। और उसके बाद मैंने उसकी मम्मी आई छुट्टी के टाइम उसको लेने के लिए, तो मैंने उसकी मम्मी को बोला कि आप इसे यहाँ पे पढ़ा रहे हो और यहाँ तो ये कुछ सीख ही नहीं पाएगी, इसको तो मतलब सुनाई नहीं देता है, इसको मैं कैसे पढ़ाऊँ, ये तो और बच्चों के साथ है, ये तो इंटरेक्ट ही नहीं कर पाती है, आप ना एक काम करो, इसको ना दूसरे स्कूल में डाल दो। मुझे नहीं पता था कि ये रूल वगैरह आ चुका है और ऐसे नहीं बोलना चाहिए था। और रूल नहीं भी आया हो तब भी एक तरीके से गलत है ना कि हम बच्चे को अलग दिखा रहे हैं। तो मैंने उनको बोला कि हाँ आप इसका एडमिशन कहीं और करा दो। कुछ नहीं, फिर हमारी टीचिंग एक्सपीरियंस प्रोग्राम ख़त्म हो गया और स्कूल में गए, सेकंड सेकंड ईयर आ गया हमारा। सेकंड ईयर में फिर ये पूरा एकदम मतलब डेप्थ में था ये कॉन्सेप्ट, तब मैम पढ़ा रही थी तो मुझे याद आया, मैंने कहा मैंने तो मतलब बहुत गलत किया, मैं मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, पता नहीं उन्होंने कहीं एडमिशन करा ना लिया हो, क्योंकि हम तो दो महीने के लिए जाते हैं। तब मैंने मैम से ये चीज़, वो कहते हैं ना अ, मतलब अपनी गलती मानना, तो मैंने ऐसे मैम से ये शेयर की थी ये चीज़। तो ये मेरी गलती रही थी एक तो इसलिए क्योंकि लेक ऑफ़ नॉलेज तो इसलिए आपको ये चीज़ मैं बता रही हूँ कि हमें हर बच्चे को स्कूल में रखना है, किसी बच्चे को एडमिशन के लिए मना नहीं करना है और <coughs> किसी बच्चे को हमें अलग नहीं दिखाना है कि तुम मुझसे कम हो या तुम मुझसे ज़्यादा हो, हर बच्चे को हमें साथ लेके चलना है। तो इंक्लूसिव एजुकेशन का कॉन्सेप्ट हमें यही कहता है। होप आपको समझ आया होगा मेरे एग्ज़ाम्पल से भी। तो उसके बाद है, देखो समावेशी शिक्षा में प्रवेश होने वाली प्रयोग होने वाली अवधारणाएँ कौन कौन सी है? तो पहली है संस्थान रहित शिक्षा, विकलांग बच्चों को विशिष्ट विद्यालयों में नहीं भेजें, ठीक है? तो संस्थान रहित शिक्षा होनी चाहिए, हम बच्चों को स्पेशल विद्यालय में नहीं भेज सकते हैं, ठीक है? एक अमर ज्योति स्कूल है कड़कड़नुमा के आसपास दिल्ली में तो वहाँ पे जब मैं सेकेंड ईयर में थी अपने डाइट के तो वहाँ पर हम लोग गए थे देखने के लिए कि जो स्पेशल नीड्स वाले बच्चे हैं, उनके साथ हमें कैसे इंटरेक्ट करना है। क्योंकि जब हम नॉर्मल स्कूल में जाते हैं तो कुछ बच्चे हमारी क्लास में भी होते हैं स्पेशल नीड्स वाले तो जब हमें पता होगा तभी हम उनको आ, समझा पाएँगे, उनसे हम इंटरेक्ट कर पाएँगे। जैसे साइन लैंग्वेज है, जो बच्चे आ, सुन नहीं सकते हैं और हम उनके लिए साइन लैंग्वेज यूज़ करते हैं। तो साइन लैंग्वेज मुझे आती है हमारे डाइट में ट्रेनिंग हुई थी इस चीज़ के लिए, क्योंकि हमारी क्लास में भी बच्चा ऐसा कोई आ सकता है जो सुन नहीं सकता बच्चा तो उसके लिए हमें साइन लैंग्वेज यूज़ करनी पड़ेगी तो उसके लिए वो हमें भी तो आनी चाहिए, तभी तो हम बच्चे को करा पाएँगे, ठीक है? तो ये मेनली होता है इसका। तो हमें बच्चों को ऐसा नहीं बोलना कि भई आप अलग स्कूल में चले जाओ जो कि मैंने बोला और उस चीज़ के लिए मुझे बहुत दुख भी है कि नहीं बोलना चाहिए था, बट वो लेक ऑफ़ नॉलेज ऐसा हो गया। उसके बाद है हमारा सामान्यकरण, जो कि नॉर्मलाइजेशन तो विकलांग बच्चों को सामान्य बच्चों के साथ हमें पढ़ाना है। और तीसरा है हमारा न्यूनतम प्रतिबंधित पर्यावरण, सामान्य विद्यालयों में पढ़ते समय विकलांग बच्चों के मार्ग में आने वाली बाधाओं को न्यूनतम कर देना। देखो हम कम तो नहीं कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन हम उनको बाधाओं को कम ज़रूर कर सकते हैं। देखो जैसे मान लीजिए फॉर एग्ज़ाम्पल बास्केटबॉल जैसे खेलते हैं तो ये जहाँ पर ये नेट लगी होती है है ना? तो जैसे मान लो कोई बच्चा चल नहीं सकता है तो वो कैसे इसमें बास्केटबॉल नेट में डालेगा? तो हम ये जो नेट है इसको हम थोड़ा नीचे कर सकते हैं, है ना? तो समझ गए ना? तो हमें जो स्पेशल नीड्स वाले बच्चे हैं उनके लिए जो बाधाएँ आती हैं उनको थोड़ा सा कम कर देना है, क्योंकि पूरी तो हम भी नहीं मिटा सकते हैं। तो जितना हो सके उनके लिए कम करना है, उनको ऐसा एनवायरनमेंट देना है कि वो बिल्कुल भी अलग ना समझे और बिल्कुल नॉर्मल बच्चों की तरह वो भी पढ़ सके, ठीक है? उसके बाद है मुख्य धारा, तो सभी विकलांग बच्चे अपने आप को सामान्य बच्चों के जैसे ही समझें, ठीक है? बिल्कुल भी अलग नहीं समझना है। उसके बाद हम बात करते हैं बुद्धि लब्धि आईक्यू के आधार पर मानसिक विकलांग बच्चों के प्रकार। आईक्यू ठीक है, तो नर्सिंग केयर, जो बिल्कुल नर्सिंग केयर की ज़रूरत होती है, तो इसमें बुद्धि लब्धि ज़ीरो से पच्चीस होती है। ये कुछ भी सीख पाने में असमर्थ होते हैं, बिल्कुल नर्सिंग केयर इनको चाहिए होती है और इनको हमेशा किसी न किसी दूसरे व्यक्ति की ज़रूरत होती है। उसके बाद है ट्रेनेबल यानी प्रशिक्षणीय, तो इनका जो आईक्यू होता है, ठीक है, जो इंटेलिजेंट क्वेश्चन होता है वो 25 से 50 होता है। इसको बहुत कम प्रशिक्षित किया जा सकता है, थोड़ी बहुत ट्रेनिंग हम दे सकते हैं और कभी-कभी इनको देखभाल की ज़रूरत पड़ सकती है। तीसरा है हमारा शिक्षणीय यानी एजुकेबल, तो इनका जो आईक्यू होता है वो 50 से 75 होता है और इनको हम कुछ सीमा तक पढ़ा भी सकते हैं, ठीक है। चौथा है हमारा नियमित रूप से शिक्षण योग्य, जो नॉर्मली रेगुलरली एजुकेबल है, इनका जो आईक्यू होता है वो पिचहत्तर से नब्बे होता है और इनको सामान्य बच्चों की तरह हम अपनी क्लास में पढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये आप आईक्यू याद कर लेना कि कौन से नंबर पे आईक्यू कितना होता है, जैसे कोई नर्सिंग केयर वाला की आईक्यू आईक्यू कितनी होती है, तो ये थोड़ा सा आप लोग याद कर लेना। उसके बाद है आ, ये एक छोटा सा नोट दिया हुआ है कि मनोवैज्ञानिक की राय में जिन बच्चों का आईक्यू ज़ीरो से साठ तक होती है वह सामान्य बच्चों वाली कक्षाओं में नहीं पढ़ाए जा सकते, अतः उन्हें अलग कक्षाओं में प्रशिक्षित किया जाना चाहिए, ऐसा मानना है। और देखो जो जैसे हम लोग सामान्य हम हम स्कूल में पढ़ाते हैं तो ऐसा नहीं है कि अगर आप नॉर्मल टीचर हैं और आपकी क्लास में कोई स्पेशल नीड वाला बच्चा, देखो आप पढ़ाओगे तो सही उसको, लेकिन अगर ज़्यादा ही बच्चा स्पेशल नीड्स है उसको, तो जो भी स्पेशल एजुकेशन का कोर्स कर रहे हैं वो उनको पढ़ाते हैं, ठीक है। तो उनको एक अलग से सेपरेट रूम मिलता है, उनको सारी फैसिलिटीज़ मिलती है और फिर वो अलग से उन बच्चों को पढ़ाते हैं, ठीक है। बच्चा आपकी क्लास में आएगा, आप अटेंडेंस वगैरह लेंगे और हफ्ते में तीन दिन या दो दिन, जो जितने दिन भी वो special education वाला टीचर होता है वो उन्हें अलग से क्लास देता है, बाकी नॉर्मली आप भी उन्हें पढ़ाते हैं, ठीक है। उसके बाद है भारत में विकलांगों के लिए काम करने वाले संस्थान। तो भारत में जो विकलांग बच्चे हैं या लोग हैं उनके लिए काम करने वाले संस्थान कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से इंस्टीट्यूशंस हैं, तो प्लीज़ इनके फुल फॉर्म्स भी आप लोग याद कर लेना। तो पहला है दृष्टि बाधितों के लिए राष्ट्रीय संस्थान जो कि देहरादून में है, ठीक है। तो एन आई वी एच, तो national institute for visually handicapped, इस संस्थान में भारतीय ब्रेल का विकास किया है 1971 में। नेत्रहीनों के अध्यापकों के प्रशिक्षण हेतु दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और मद्रास में अध्यापक प्रशिक्षण केंद्र है कि जो जो टीचर्स जो विजुअली इम्पेयर्ड लोगों के लिए काम करना चाहते हैं तो उनके लिए ट्रेनिंग देता है। और इसके जो सेंटर्स हैं, टीचिंग सेंटर्स हैं कोचिंग के ट्रेनिंग के लिए, तो दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और मद्रास में है, ठीक है। और इसके अलावा हमारा है सेकंड है जो अली यावर जंग बधिर राष्ट्रीय उद्यान, ये मतलब जो बहरे लोग होते हैं उनके लिए काम करता है। बधिर विद्यालय हैदराबाद, आंध्र प्रदेश, ये पूछ सकते हैं कहाँ पर है तो थोड़ा थोड़ा सा एक बार देख लेना। राष्ट्रीय अस्थि रोग विकलांग संस्थान कोलकाता में, और ये 1984 में बना था। उसके बाद राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्थान सिकंदराबाद, जो कि आंध्र प्रदेश में है। और राष्ट्रीय पुनर्वास प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान कटक, उड़ीसा। शारीरिक विकलांग संस्थान जो कि नई दिल्ली में है। राष्ट्रीय विकलांग वित्त एवं विकास निगम नई दिल्ली 1997 से सामाजिक न्याय व सशक्तिकरण मंत्रालय द्वारा स्थापित रोजगार हेतु वित्तीय सहायता देती है। उसके बाद है प्रतिभाशाली छात्रों के लिए मुख्य कार्यक्रम। प्रतिभाशाली जो गिफ्टेड स्टूडेंट्स होते हैं, जो आ, मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं, तो उनके लिए कौन कौन से कार्यक्रम हैं, जो है वर्धन कार्यक्रम, ठीक है, इनरिचमेंट प्रोग्राम। तो व्यक्तिगत वर्धन और समूह केंद्रित वर्धन, पुस्तकालय सुविधाएँ उनको मिलती है, परियोजन एवं गतिविधि आधारित उनको होमवर्क दिए जाते हैं, और सामुदायिक सेवा जो कम्युनिटी सर्विस होती है, और उनके लिए शैक्षिक भ्रमण भी आयोजित किए जाते हैं। अब है पृथक्करण, ठीक है, जो सैचुरेशन होती है, तो विशेष कक्षाएँ, ठीक है, और और इसके अलावा विभिन्न छात्रवृत्ति एवं प्रतियोगी परीक्षाओं हेतु तैयारी। देखो जो गिफ्टेड बच्चे होते हैं उनको कुछ कार्यक्रम है, जैसे ये मैंने बता दिया है। इसके अलावा उनको अलग से क्लासेस भी दी जाती है। जैसे आपका कोई बच्चा किसी और चीज़ में अच्छा है, मान लो संगीत में ही अच्छा है, तो आप उसे संगीत में एक्स्ट्रा क्लास देंगे ना, तो इसी तरीके से है, ठीक है। और इसमें इसके अलावा हमारा है विभिन्न छात्रवृत्ति, जो हमारा जो मेधावी के बच्चे होते हैं, हम उनको आगे जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम या कोई परीक्षा होती है, हम उसके लिए भी उनको तैयार करते हैं। शुगल या रुचि विभाग जैसे कि विज्ञान क्लब, और हम उनको और भी जो स्कूल में जो भी एक्टिविटी वगैरह होती है उसमें हम उनको पार्टिसिपेट करने के लिए मोटिवेट करते हैं। और एसलेशन जो तीव्र प्रमोशन होता है, तो ऐसे बच्चों को जल्दी से जल्दी स्कूल में प्रवेश मिलता है और ये एक साल में एक से कई बार ज़्यादा कक्षाएँ पास कर सकते हैं। कक्षा रहित प्रणाली होती है, ठीक है, इन बच्चों के लिए, और अतिरिक्त कोर्स वगैरह भी होते हैं। देखो आ, कुछ कंट्रीज़ में ऐसा होता है, मैं अभी नाम भूल रही हूँ, कि जैसे मान लीजिए कोई बच्चा है, उसका अगर लगता है कि मान लो जैसे अभी हमारे इंडिया में कोई थर्ड क्लास का बच्चा है और हमें ये दिख रहा है कि वो बच्चा पाँचवीं का भी पेपर पास कर सकता है, मतलब पाँचवीं क्लास की भी पढ़ाई वो कर सकता है, उसका माइंड ऐसा है, लेकिन हम फिर भी उसको थर्ड में पढ़ा रहे हैं। लेकिन आ, कुछ कंट्रीज़ हैं जहाँ पर बच्चे के अंदर हमें लगता है कि एबिलिटी है कि वो वहाँ का पढ़ सकता है, तो हम उसे आगे भेज देते हैं, क्योंकि जो बच्चे को जो बिल्कुल गॉड गिफ्टेड होते हैं, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं, वो बोर हो जाते हैं, क्योंकि वो चीज़ें उन्हें आती है फटाफट करके, तो ठीक है। तो ऐसा कुछ कंट्रीज़ में होता है, देखते हैं अभी इंडिया में आएगा कि नहीं ऐसा कुछ रूल, इंडिया में तो अभी तक नहीं है, ठीक है। उसके बाद है एक नोट दिया हुआ है, ये तो छोड़ो, इसका तो कुछ इतना कुछ खास काम नहीं है। अभी हमारे हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, तो ये अभी हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है।
I think video आज एक घंटे की बनने वाली है और आज भी मेरा गला जाने वाला है, बट कोई नहीं, आपका एग्ज़ाम है तो इतनी मेहनत तो बनती है। चलो कुछ महत्वपूर्ण तथ्य अब हम लोग करने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें है संग्रथित अधिगम, ठीक है, जो एम्बेडेड लर्निंग होती है वो क्या होती है। इसके अंतर्गत सीखने में अशक्त बच्चों के संदर्भों में तत्काल संवर्धन प्रदान करना, सहयोग बल देना, गैर अधिगमनात्मक तकनीकी जैसे कि तत्काल। देखो इसमें यही है कि बच्चा कुछ सीख रहा है ना, उसने कुछ गलती कर दी, हमें तुरंत उसे फीडबैक देना है, ठीक है। और इसके अंदर ये होता है जो डिसेबल बच्चे होते हैं, ठीक है, जो अगर कुछ गलती कर रहा है तो हमें उसको तुरंत वो देना कि हाँ बेटा नहीं नहीं ऐसे नहीं ऐसे करना है, तो ये इसके अंदर आता है, इसको हम ऐसी लर्निंग बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद है सहकारी अधिगम, तो वही बच्चों को साथ में कोऑपरेटिव लर्निंग एक तरीके से आप इसे कह सकते हो। सहपाठी पीयर ट्यूटोरिंग, तो इसमें बच्चा वही है कि आ, मतलब आ, वही ना कि ट्यूटोरियल लर्निंग मतलब पीयर ट्यूटोरियल मतलब वही है ना कि एक इंटेलिजेंट बच्चा और एक मतलब थोड़ा सा मतलब ऐसा बच्चा बैठाओगे तो उनकी पीयर लर्निंग होती है, बच्चा एक दूसरे से सीखते हैं। जो इंटेलिजेंट बच्चा होता है वो उस पर ध्यान देता है और इस तरीके से दोनों आपस में सीखते हैं एक दूसरे से बहुत सारी चीज़ें, उसे अधिगम अक्षमता है तो सामान्य उससे अधिक बुद्ध लब्धांक वाले बच्चे में भी पाई जाती है। देखो जो लर्निंग डिसेबिलिटी है, ऐसा नहीं है जो बच्चा इंटेलिजेंट है तो वो लर्निंग डिसेबिलिटी उसको नहीं होगी, ऐसा नहीं है, वो भी लर्निंग डिसेबल हो सकता है। आकलन क्या होता है कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों का आकलन उनकी क्षमता, अक्षमता व सीमाओं को ध्यान में रखकर किया जाना चाहिए। जो स्पेशल नीड्स वाले बच्चे होते हैं उनका जो हम आकलन करते हैं, जो असेसमेंट करते हैं, वो हमें ऐसा नहीं है कि उनमें क्या क्या कमी है उसी को नहीं, हम उनके अंदर क्या क्या योग्यताएँ हैं, क्या क्या स्किल्स हैं, सभी चीज़ों को हमें ध्यान में रखकर उनका जो है असेसमेंट करना चाहिए। उसके बाद हमारा है राष्ट्रीय छात्रवृत्ति योजना। तो इस योजना के अंतर्गत विकलांग छात्रों को उच्च शिक्षा हेतु और व्यावसायिक शिक्षा हेतु छात्रवृत्ति दी जाती है, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पर एक नोट है कि <coughs> छात्रों की ना लेबलिंग नहीं करनी चाहिए। लेबलिंग मतलब जैसे मैंने आ, मेरी क्लास में कोई बच्चा है जो सुन नहीं सकता, मैं उसको बोलूँ कि मतलब तो बहरा है, या कोई बच्चा देख नहीं सकता तो मैं बोलूँ कि अंधा है, या मैं उसको बोलूँ ओ अंधे इधर आ, ठीक है, ओ बहरे इधर आ, या ए बहरी इधर आ, तेरे को दिखाई नहीं देता, कुछ इस तरीके से मतलब हमें लेबलिंग नहीं करनी है जो कि बहुत गलत है। और एक ना ऐसा नहीं है कि हम जो डिसेबल बच्चे हैं उन्हीं के साथ ऐसा करें, और नॉर्मल स्कूल में भी होता है, कोई बच्चा बहुत मोटा है, वो डिसेबल नहीं है, लेकिन फिर भी ये रे मोटे इधर आ, तो तो मोटी है, तो बिल्कुल किसी तरीके से हमें उसके लेबल नहीं करना बच्चे को, ठीक है। कोई पतला मोटा लंबा छोटा नाटा जैसा भी है उसके नाम से उसको बोलिए, ठीक है। बीइंग अ टीचर हमारे अंदर ये चीज़ होनी चाहिए कि हम बच्चे की लेबलिंग ना करें, ठीक है। तो यही है इसके अंदर। उसके बाद है हमारा जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम, तो DPEP, तो फुल फॉर्म इसकी पूछ ली जाती है, डिस्ट्रिक्ट प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम। यह कार्यक्रम देश के अति पिछड़े डेढ़ सौ से अधिक जिलों में विकलांग लड़कों व लड़कियों की लड़कियों व अनुसूचित जाति व जनजाति बच्चों व उनके निवास स्थान के निकट प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध करवाता है। यह 1994 में शुरू हुआ था। ये पूछा भी जाता है कि कब शुरू हुआ था, तो ये 1994 में शुरू हुआ था। अब है मोस्ट इंपॉर्टेंट जो फैक्ट्स हैं वो हम पढ़ने वाले हैं। तो डिसलेक्सिया मैंने बता दिया है आपको, डिसलेक्सिया बताया था ना कि पठन निर्योग्यता अथवा पठन वैकल्य है, जैसे कि डी को बी पढ़ना, सौ को वॉस पढ़ना, एम को डब्लू पढ़ना। और डेक्स डिसलेक्सिया में क्या होता है कि मस्तिष्क के दोनों गोलार्ध ठीक से काम नहीं करते हैं। डिसग्राफिया ग्राफ करने से रिलेटेड है, मैंने बताया था कि राइटिंग प्रॉब्लम है, spelling, hand writing and organising ideas. Dyscalculia मैंने मैथ से रिलेटेड बताया था। प्लीज़ मैराथन वन से एक वीडियो है, आपको थंबनेल में दिख जाएगा, उसको प्लीज़ देख लेना, मैंने ये पूरा अच्छे से बताया है उसके अंदर। उसके बाद हमारा फोर्थ है हाइपर एक्टिविटी, ध्यान का अभाव, लेक ऑफ कंसंट्रेशन इसके अंदर होता है। ऑटिज़म मैंने बता ही दिया है, एक बार मिस्टर खान I think वो मूवी है शाहरुख खान की, एक बार देख लेना आप, थोड़ी सी, पूरी मत देखना, एक आधी क्लिप देख लेना कोई छोटी सी, तो उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से ऑटिज़म से बच्चा पीड़ित होता है। अब अब बात करते हैं डिस्प्रेक्सिया। डिस्प्रेक्सिया में क्या होता है, यह ज्ञानेंद्रिय एकीकरण अक्षमता है, ठीक है, जिसके कारण बच्चा हाथ व आंखों में समन्वय नहीं रख पाता, जैसे पेंसिल ना पकड़ पाना या बटन ना कर, बटन बंद ना कर पाना, ठीक है, तो ये हमारी ज्ञानेंद्रिय से रिलेटेड होती है, ठीक है। ज्ञानेंद्रिय पता है ना कितनी ज्ञानेंद्रिय होती है, पांच ज्ञानेंद्रियाँ होती हैं, कौन कौन सी होती है कमेंट सेक्शन में बताओ। तो वो उनमें कोऑर्डिनेशन नहीं बिठा पाता, तो कौन सी ये डिसेबिलिटी है, तो डिस्प्रेक्सिया है। उसके बाद है डिस्फेजिया या द्योतक भाषा विकार। डिस्फेजिया फ फ ऐसे फ फ से याद कर लो कि कुछ ओरली होता है, तो ये बोलने से रिलेटेड है, ओरल लैंग्वेज डिसेबिलिटी है। तो इसमें क्या होता है कि यदि किसी संप्रेषण में असमर्थ बालक की बात आपको समझ नहीं आती तो आप उस बात को समझ आने का अभिनय कीजिए और उससे क्या कहा जाए अंदाज़ा लगाए। इसमें देखो होता क्या है कि बच्चा तुतलार कर बोलता है, डिस्फेजिया ठीक से नहीं बता पाता है अपनी बातें, ठीक है। तो ऐसे में हमें क्या है, हमें बच्चे के सामने ऐसे बिहेव करना है कि हाँ मतलब वो जो बोल रहा है और हम मतलब हमें समझ नहीं आ रहा है, फिर भी हमें ऐसा फील कराना है उनको कि हाँ हम समझ पा रहे हैं और हमें अंदाज़ा लगाना है कि हाँ, क्योंकि अगर हम ऐसे बोलेंगे समझ नहीं आया तो बच्चा डीमोटिवेट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमारा है डिस्थीमिया, ये इंपॉर्टेंट लर्निंग डिसेबिलिटीज़ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको ज़रूर करनी है। अब है डिस्थीमिया, तो मूड डिसेबिलिटी है, एक अवसाद जो भावनात्मक विकृति है, तो ये एक डिप्रेसिव मूड है, मूड से रिलेटेड है। और उसके बाद है डिसमेमोग्राफिया, स्मृति दोष है, ठीक है, मेमोरी डिसेबिलिटी है। और सारे ही इंपॉर्टेंट है, बट जो स्टार्टिंग में चार कराए थे वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डिसग्राफिया, डिसकैलकुलिया और डिसलेक्सिया, ये तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये ये तो पूछे ही पूछे जाएंगे, इसके अलावा ये भी आप लोग कर लेना। उसके बाद है हमारा ऑटोटेक्सिया, ऑटोटेक्सिया श्रवण बाधा है, सुनने में दिक्कत आती है इसमें बच्चों को, ठीक है। उसके बाद हमारा है द्विध्रुवीय, जो बायपोलर होता है, तो ये एक मानसिक अवसाद व उन्माद है। अब है मोनोप्लेशिया, एक हाथ या एक पैर प्रभावित होता है इसके अंदर। पैरापेल्सिया, तो दोनों हाथ या दोनों पैर इसमें अफेक्ट होते हैं। उसके बाद है हेमीपेल्सिया, तो इसमें क्या होता है कि एक तरफ का हाथ और पैर प्रभावित होते हैं, ठीक है। अब है क्वाड्रीपेल्सिया, दोनों हाथ और दोनों पैर चारों प्रभावित होते हैं। अंग विच्छेदन, अम्पल्टेशन इसको कहते हैं, ये थोड़ा सा अंग विच्छेदन ये तो मुझे भी देखना पड़ेगा गूगल पे, चलो ये देख के बताना, बाकी मैं इसको कमेंट में डाल दूँगी था क्या ये, ठीक है, इसका मुझे भी थोड़ा सा आइडिया नहीं है। उसके बाद है हमारा एपिलेप्सी, तो ये है कमव्यूज कन्वल्सिव डिसऑर्डर, इसमें व्यक्ति को मिर्गी के दौरे दौरे पड़ते हैं। हमारा एटीन नंबर पे है ग्लूकोमा, तो ग्लूकोमा में नेत्रों में उच्च दाब से रेटिना का क्षतिग्रस्त होना कहलाता है। उन्नीस है हमारा कैटरेक्ट, तो मध्य वृद्धावस्था में नेत्र रोग होता है। उसके बाद बीस है गामक बाधा, जो लोकोमोटर डिसेबिलिटी होती है, इसके अंदर हमारा पोलियो, हाई बीपी, प्रसव के दौरान ये सब हो सकता है, ठीक है। मतलब जो हमारी गामक बाधा होती है वो किस किस वजह से हो सकती है, तो पोलियो या हाई बीपी या प्रसव के दौरान, ठीक है, कई बच्चा प्रेगनेंसी के दौरान भी किसी बच्चे में लोकोमोटर डिसेबिलिटी उत्पन्न हो सकती है। उसके बाद है हमारा ट्वेंटी वन पे मानसिक बाधा, जो मेंटल मेंटल डिसेबिलिटी होती है, तो यह गर्भावस्था के दौरान हो सकता है। मधुमेह, ट्राइसोमी, प्रसव जन्म, स्मॉल ब्रेन चोट, पीलिया, एनजो एनॉक्सिया। ट्वेंटी टू नंबर पे है भारत में चार से पाँच प्रतिशत व्यक्ति विकलांग है। ट्वेंटी थ्री का है यूएनओ ने सन नाइनटीन सेवेंटी फाइव में विकलांगों के अधिकारों की घोषणा की थी। सन नाइनटीन एट्टी वन में अंतर्राष्ट्रीय विकलांग वर्ष मनाया गया और तीन दिसंबर को हर साल प्रति अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस मनाया जाता है। 1983 1992 तक निःशक्त जनों हेतु संयुक्त राष्ट्र संघ दशक मनाया गया था। सन 1989 में बाल अधिकारों पर अधिवेशन आयोजित हुआ था। भारतीय संविधान का अनुच्छेद चौदह सभी को समान नागरिक का समान नागरिक मानता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद पंद्रह से सोलह भेदभाव निषिद्ध करता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद छियालीस कमजोर वर्गों की देखभाल करने पर बल देता है। एकीकृत बाल विकास एवं सेवा कार्यक्रम जीरो से छः बच्चे, जीरो से छः वर्ष के बच्चे इसके अंदर शामिल है। सर्व शिक्षा अभियान में छः से चौदह वर्ष के बच्चे शामिल है। I E D S S योजना में चौदह से अठारह साल के बच के विकलांग बच्चों को शामिल किया गया है।
एटार्ट नामक फ्रेंच ने विक्टर नामक बारह वर्षीय जंगली लड़के को पढ़ाने का प्रयास किया, जिसे नौ मास की उम्र में जंगल में छोड़ दिया गया था। एटार्ट को प्रथम स्पेशल टीचर माना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सबसे पहला स्पेशल टीचर किसे माना जाता है, तो एटार्ट इसका नाम था, तो ये आप याद कर लेना। और द जंगल बुक एक एक मूवी है, वो आप लोग देख सकते हो, कुछ कुछ इस स्टोरी से ही रिलेटेड है वो। उसके बाद हमारा है सन 1882 में फ्रांस के सेगविन व पेरिस में मंदबुद्धि बालकों हेतु प्रथम <coughs> स्कूल खोला। सेगविन को मानसिक मंद बच्चों के बहुत बड़े शिक्षक के रूप में जाना जाता है। मॉन्टेसरी शिक्षा पद्धति सेगविन द्वारा विकसित शिक्षा प्रणाली तथा फ्रॉबेल की किंडरगार्टन शिक्षा प्रणाली का ही विकसित रूप है। उसके बाद है लुई ब्रेल का जन्म फ्रांस में सन अठारह सौ इस अठारह सौ नौ ईस्वी में हुआ। सन 1821 में उन्होंने ब्रेल प्रणाली का आविष्कार किया। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ब्रेल प्रणाली को सन 1832 में स्वीकृत किया गया। उसके सम्मान में भारत सरकार ने सन 2009 में दो रुपये का सिक्का जारी किया। उसके बाद है ब्रेल रूलर चांदा कंपास के कंपास से दृष्टिहीन भी आकृतियाँ बना सकते हैं। ब्रेल में छः गांठें व छः बिंदु वाले लिखने का सरलतम उपकरण है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा भी जाता है। सीटेट वगैरह में, डी ट्रिपल एस में भी पूछा गया है कि ब्रेल लिपि में कितने बिंदु होते हैं। छः, आठ, चार, दो, ऐसे कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाती है। छः और आठ में तो मुझे हमेशा ही रही है, तो इसका आंसर छः होगा। ब्रेल टाइपराइटर की तरह छः बटन और एक स्पेसर होता है। भारतीय ब्रेल इंग्लिश ब्रेल पर आधारित है, इसमें छब्बीस से अधिक वर्ण है। ट्रेलर फ्रेम, ट्रेलर फ्रेम क्या है? तो ट्रेलर फ्रेम भिन्न भिन्न संख्याओं हेतु तो इसमें अष्टकोणीय छेद होते हैं और मैंने एक आपको करवाया भी हुआ है, आप लोग MP भोज की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। मैंने प्रॉपर एक वीडियो करवाई हुई है जो भी हमारे जो लर्निंग टूल्स हैं उससे रिलेटेड। उसके बाद है दृष्टि बाधितों के लिए उपकरण। तो दृष्टि बाधितों के लिए कौन कौन से उपकरण है? ब्रेल है, टॉकिंग कैलकुलेटर है, अबेकस है, ठीक है। हेल्प और नंबर कॉन्सेप्ट में बहुत हेल्प करता है अबेकस और कैलकुलेशन, सॉरी ये जो हमारा कैलकुलेटर है, जो टॉकिंग कैलकुलेटर है। उसके बाद हम अबेकस की बात करते हैं। अबेकस यंत्र या गिन तारा जिसे हम कहते हैं, एक चौखटा होता है जिसमें कई तार लगे होते हैं। तो अबेकस तो आपको पता ही होगा, इस टाइप से कुछ होता है। और इनमें लक, मूंगो, मूंगे के या लकड़ी के मनके लगे रहते हैं और इसके आगे पीछे करके बच्चा गणना कर सकता है। अब हमारा है फोर्टी फोर जीन पियाजे एक जीव वैज्ञानिक थे। उनका जन्म नौ अगस्त अठारह सौ छियानवे ईस्वी को स्विट्ज़रलैंड में हुआ था। इनकी जो पुस्तकें हैं language and thought of child 1992, तो ये याद कर लेना, इनकी बुक्स भी पूछी जाती है। कॉन्सेप्ट ऑफ चाइल्ड 1926, moral judgement of the child 1930। इन्होंने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत 1952 में प्रतिपादित किया था। इन्हें ज्ञानात्मक विकास को चार चरणों में बांटा है। तो इनकी जो थ्योरी थी वो मेनली चार पार्ट में डिवाइडेड थी। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है। तो पहली है जन्म से दो वर्ष, दूसरी है दो से सात, तीसरी है सात से ग्यारह और बाद में है ग्यारह से पंद्रह। तो पहली वाली को हम संवेदी गामा कहते हैं, दूसरी वाली को पूर्व क्रियात्मक, तीसरी वाली को स्थूल क्रियात्मक और चौथी वाली को औपचारिक क्रियात्मक। ये पियाजे की थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट भी है और बहुत कंफ्यूजिंग भी है। तो इसकी थ्योरी मैं एक बार अच्छे से समझाऊंगी, अभी आपका एग्ज़ाम निकल जाए, आगे इन फ्यूचर आपको इसकी ज़रूरत पड़े, क्योंकि पियाजे के क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। तो अभी तो आप इनके सिर्फ लेवल याद कर लीजिए और बाद में कभी मैं डेप्थ में वीडियो बनाऊंगी तो प्लीज़ उसको देख लेना, उससे आपको क्लियर हो जाएगी इसकी थ्योरी। उसके बाद है अनुकूलन को पियाजे बुद्धिमत्ता कहते हैं, ठीक है, जो एडजस्टमेंट होती है उसको पियाजे का मानना है कि वो बुद्धिमत्ता है। उसके बाद हमारा है <coughs> उसके बाद है शिशु में जन्म से जो योजनाएं पैदा होती हैं वे क्रियाशील होती हैं, पियाजे उन्हें प्रतिवर्ती क्रियाएं कहा कहते हैं, ठीक है। ज्ञानात्मक विकास जन्म से शुरू हो जाता है, ऐसा पियाजे का मानना है। फिफ्टी परसेंट बधिरता का कारण अनुवांशिकता है। अगर पचास परसेंट कोई बच्चा अगर बहरा है तो उसका पचास परसेंट कारण उसके जो जीन्स होते हैं। ऑडियोमीटर एक ऐसी मशीन है जिसमें श्रवण अक्षमता की जांच की जाती है। विशिष्ट विद्यालय जो स्पेशल स्कूल होते हैं वो आठ किलोमीटर की परिधि में होने चाहिए, ठीक है। Microphone sound energy converted in electronic energy, तो ये साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है। Earphone electronic energy converted in sound energy. गति संवेदी शिक्षार्थी कौन होते हैं? ये एक ऐसा शिक्षार्थी होता है जो कर केवल करके ही सीख सकता है, ना कि बताने और समझाने से। तो अगर गति संवेदी शिक्षार्थी कैसे होते हैं तो ये आप बता सकते हो कि ये बोलने और समझाने से नहीं करते कोई काम, ये खुद से करके सीखते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारा है श्रव्य दृश्य उपकरण, तो ऑडियो विजुअल एड्स। तो देखो श्रव्य एवं दृश्य उपकरण जैसे चलित चलचित्र हो गया, चलचित्र हम लोग उसको कहते हैं वीडियो को, और फिर टीवी है। और श्रवण उपकरण फोनोग्राम, रेडियो, सिर्फ हम जो सुन सकते हैं, दृश्य श्रव्य जो हम सुन भी सकते हैं देख भी सकते हैं, और दृश्य उपकरण जिन्हें सिर्फ हम देख सकते हैं, तो वो श्यामपट्ट, बुलेटिन बोर्ड, स्लाइड्स, प्रोजेक्टर, एंडोस्कोप, ठीक है, और एपीडेस्कोप, संग्रहालय, ग्राफ, नक्शे, मॉडल, पोस्टर, वास्तविक व्यवस्था, जियो बोर्ड, ठीक है। तो ये ऐसे हैं। देखो जो हमारे जो टीएलएम होते हैं, टीचिंग लर्निंग मटेरियल, तीन प्रकार के होते हैं, विजुअल, ऑडियो और ऑडियो विजुअल। विजुअल जिन्हें हम सिर्फ देख सकते हैं, ऑडियो जिन्हें हम सुन, सुन सकते हैं, ऑडियो विजुअल जिन्हें हम सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं। तो यहाँ पे टेलीविज़न के बारे में थोड़ा बताया गया है कि टेलीविज़न तो भारत में विद्यालयी टीवी का प्रारंभ आकाशवाणी ने सन उन्नीस सौ इकसठ में ईस्वी में फोर्ड फाउंडेशन तथा शिक्षा निदेशालय द्वारा शुरू किया गया था। दूरदर्शन के शैक्षणिक चैनल ज्ञान दर्शन का शुभ आरंभ 26 जनवरी 2000 को हुआ। तो ये एक बार याद कर लेना, इम्पोर्टेंट है। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा उन्नीस सौ बयासी में राष्ट्रीय सैटेलाइट इनसेट की स्थापना की और 20 सितंबर सन 2004 को एडुसेट सैटेलाइट एनसीईआरटी व इग्नू व इसरो द्वारा मिलकर स्थापित किया गया, जिसकी सहायता से दूरदर्शन पर ज्ञान दर्शन चैनल 24 घंटे शैक्षिक कार्यक्रम प्रस्तुत करता है। फिल्म फिल्म में क्या होता है, गतिशीलता अतीत की घटनाओं को पढ़ाने में एनसीईआरटी के पास 16 किलोमीटर की लंबी फिल्में हैं, लंबी फिल्में हैं, ठीक है। एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी, कमेंट सेक्शन में बताना मुझे। अब है फिल्म पट्टियाँ। फिल्म पट्टी हम पिक्चर्स को बोलते हैं, ठीक है, जो पिक्चर्स होती हैं, और <clears throat> चलचित्र हम वीडियो को बोलते हैं। फिल्म पट्टी होती है। आविष्कार इसका 1920 के आसपास हुआ था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान दो प्रकार की थी, मूक और सवाक, ठीक है। उसके बाद है टेप रिकॉर्डर। तो टेप रिकॉर्डर 1900 में डेनमार्क के पॉल्सेन ने तार में टेप, तार से टेप रिकॉर्डर बनाया। अमेरिका ने उसमें सुधार किया तथा जर्मनी ने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान टेप रिकॉर्डर का प्रयोग किया, जिसमें प्लास्टिक का क्या होता था, फीता होता था, ठीक है। उसके बाद हमारा है बुलेटिन बोर्ड। तो बुलेटिन बोर्ड, इसमें हम काफ़ी सारी चीज़ें हम इसे पेस्ट करते हैं, कुछ हमें आ, कोई नई जानकारी देनी हो, इस तरीके से स्कूल में बुलेटिन बोर्ड लगे भी रहते हैं। चलचित्र, चलचित्र जो हमारे गति प्रदान करते हैं। चलचित्र मैंने बता, बताया था कि मोशन पिक्चर्स या वीडियो टाइप आप इसे कह सकते हैं। तो इसमें पाठ का प्रस्तुतिकरण शुरू से अंत तक किया जा सकता है। तो पीपीटी टाइप आप इसे सोच सकते हो, ठीक है, लाइक पीपीटी होती है ना, उसमें वो चलचित्र होता है, वो चलता रहता है। रेडियो है, रेडियो आपको पता ही है कि हम सुन सकते हैं, कोई भी अपनी खबर वगैरह हो गई है। ग्रामोफोन क्या होता है, रिकॉर्ड तैयार करके छात्रों को सुनाया जाता है ग्रामोफोन। और अमेरिका के मिनेसोटा राज्य में तीन हज़ार से ज़्यादा स्कूलों में इससे शिक्षण होता है। लिंगवाफोन क्या होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लिंगवाफोन ग्रामोफोन जैसा होता है, यह विदेशी शब्दों के उच्चारण, भाषा सीखने में, कविता शिक्षण में उपयोगी होता है। उसके बाद है चित्र विस्तारक यंत्र। तो चित्र विस्तारक यंत्र चित्र को बड़ा करके इसमें देखा जा सकता है। उसके बाद है हमारा चित्रदीप। तो चित्रदीप में क्या होता है कि ये मैजिक लालटेन लालटेन है, स्लाइड का प्रतिबिंब दिखाने में प्रयोग किया जाता है। प्रोजेक्टर आपको पता ही है। फ्लैन फ्लैनल बोर्ड, लकड़ी के बोर्ड पर फ्लैनल चढ़ा होता है, चित्र को ड्राइंग पिन से दबाकर लगाया जाता है, आपको पता ही होगा। संग्रहालय आपको पता है, म्यूजियम वगैरह। और स्टीरियोग्राफ क्या होता है, चौड़ाई, लंबाई व मोटाई दिखाई जाती है इसमें, और जैसे इमारत, मीनार, गुंबद आदि दिखाया जाता है। उसके बाद है विद्यालय प्रदर्शनी। तो आपके क्लास में, स्कूल में, जोनल लेवल पे, सेंट्रल लेवल पे, स्टेट लेवल पे, इंटर स्टेट लेवल पे, नेशनल, इंटरनेशनल स्टेट पर जो होती है एग्जीबिशंस लगाई जाती हैं। जियो बोर्ड, इस बोर्ड में समान दूरी पर कीलें होती हैं, जैसे ये बोर्ड होता है इसमें कीलें लगी होती है, इसे समान दूरी पर।
तो अध्यापक रबड़ बैंड की सहायता से रेखा गणित का ज्ञान उत्तम तरीके से दे सकता है। इसमें रेखा गणित की द्रव्यमीय आकृतियों का ज्ञान कराया जाता है, ठीक है। जैसे ये जियो बोर्ड है और यहाँ पर ये बिंदु लगी हुई है तो रबड़ बैंड से मान लो टीचर ने ऐसे एक शेप बना देगा, ठीक है, रबड़ बैंड से किलो को, किलो में अटकाते हुए, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें द्रव्यामी उसका कॉन्सेप्ट बच्चों को क्लियर हो सकता है। उसके बाद है हमारा दृश्य श्रव्य सामग्री की उपयोगिता क्या है, तो इससे छात्रों, इसके द्वारा छात्रों को इंद्रिय अनुभव प्रदान किए जाते हैं। देखो अगर हम ऑडियो विजुअल एड का प्रयोग करते हैं तो इंद्रिय अनुभव बच्चा उस चीज़ को फील करता है, उस चीज़ को समझता है अच्छे से। उसके बाद है यह सामग्री प्रत्यक्ष अनुभव के लिए पूर्व, देखो हर जगह जाना पॉसिबल नहीं होता है ना। ताजमहल अगर हमें बच्चों को ताजमहल के बारे में बताना, अगर हम ताजमहल का मॉडल दिखा देंगे तो बच्चा एक रियल अनुभव ले पाएगा उससे। हम भले ही नहीं लेकर जा सकते उसको वहाँ पर, लेकिन वो उसको फील कर पाएगा कि हाँ ताजमहल ऐसा है, बिल्कुल ऐसा दिखता होगा, ठीक है। उसके बाद हमारा इसके प्रयोग से छात्रों को ज्ञान प्राप्ति के लिए प्रेरित किया जाता है, बच्चा मोटिवेट होता है। अगर आप क्लास में कुछ यूज़ करते हैं ना पढ़ाने के लिए तो बच्चा बहुत मोटिवेट होता है। चौथा है यह सामग्री पिछड़े हुए बालकों को शिक्षा देने के लिए बहुत उपयोगी। जो भी आपकी क्लास में जो पिछड़े बच्चे हैं, जो पढ़ने में थोड़े से वीक हैं, तो उनको ये बहुत हेल्प करता है। लास्ट है हमारा सबसे प्रमुख लाभ यह है कि इसके द्वारा प्रभाव उत्पादक वातावरण वातावरण उत्पन्न किया जाता है, जिससे छात्र ज्ञानेंद्रिय अनुभव प्राप्त करता है और नवीन बातों को आसानी से वो ग्रहण कर लेता है, ठीक है। होप आपको, मेरा गला आज तो बिल्कुल गया, कंटिन्यू एक घंटे से बोल रही हूँ और <laughs> पानी भी नहीं पिया है बीच में, और तब होप आपको समझ आया होगा। और मेरी कोशिश रही है पूरी पूरी कि मैं आपको अच्छे से समझा सकूँ। और प्लीज़ प्लीज़ अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लगती है, मैं मेहनत करती हूँ आप लोगों के लिए कि आपका एग्ज़ाम निकल जाए, क्योंकि मॉक टेस्ट को मैंने बीच में छोड़ भी दी थी तैयारी करवानी, मुझे लगा कि मॉक टेस्ट आएगा उससे हम लोग कुछ हेल्प ले लेंगे कि आइडिया लग जाएगा कि किस लेवल का आता है, फिर मैं फटाफट से करा दूँगी। बट मॉक टेस्ट का मतलब मैं क्या ही बताऊँ अब, क्या ही लेवल हम उससे क्या क्या हम लोग उससे आइडिया लें। तो इसलिए अब मुझे ऐसे मतलब फटाफट से ऐसा कंटेंट सारा उठा के मुझे ऐसे फटाफट से करवाना पड़ रहा है मैराथन के हिसाब से कि आपका जल्दी से आपका जो है क्लियर हो जाए एग्ज़ाम। बाकी तो देखते हैं क्या है, बाकी जो भी आपका एक्सपीरियंस हो एग्ज़ाम देने का प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और प्लीज़ नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, और वीडियो अच्छी लगी, मेरी मेहनत अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना और शेयर ज़रूर कर देना, ठीक है। Thank you.